Hello everyone, welcome back to our channel Central Line Property. Hope you all are doing absolutely fantastic. तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है ये RETURN ON INVESTMENT का ऊपर है। जो लोग Neral में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो छोटे मोटे इन्वेस्टर है, Mumbai जैसा जगह में इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हो, बड़ा रकम बड़ा अमाउंट आपके पास नहीं है, एक दो करोड़ रुपया आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो, और अगर आप देख रहे हो कि छोटा मोटा अमाउंट 10 लाख 15 लाख 20 लाख रुपए डाल के एक अच्छा RETURN मिल जाए, तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वीडियो और ये Neral जो लोकेशन है। तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है और आपको इन्वेस्टमेंट करना कैसा है, कैसा आपको एक अच्छा खासा RETURN मिल जाए, इसका भी आपको एक ट्रिक समझना है। अगर आप मेरा पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको एक अच्छा सॉल्यूशन मिल जाएगा। जो लोग आप सोच रहे हो कि मुझे प्रॉपर्टी लेना है Neral में और मैं लोन करके लूंगा तो मुझे क्या RETURN मिलेगा, अगर मैं कैश करके लूंगा तो क्या RETURN मिलेगा, अंडर कंस्ट्रक्शन में लूंगा तो क्या RETURN मिलेगा, रेडी टू मूव में लूंगा तो क्या RETURN मिलेगा, ये सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, जिसका नाम है RETURN ON INVESTMENT। RETURN ON INVESTMENT का मतलब ये है, अगर आप एक प्रॉपर्टी ले रहे हो India का किसी भी एक जगह में या कहां पर भी आप एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, प्रॉपर्टी लो या कोई भी चीजों में इन्वेस्ट कर रहे हो, और उसमें आपको ईयरली जो RETURN है उसका एक ग्राफ, अ, बनता है परसेंटेज का ऊपर। तो अभी जो Mumbai में रियल एस्टेट का ऊपर जो RETURN चल रहा है वो है seven to, uh, twelve percent, thirteen percent तक चल रहा है। तो Neral जो लोकेशन है ये आप जानते हो इन्वेस्टर्स के लिए अभी फिलहाल एक ट्रेंडिंग, आ, लोकेशन है, जहां पर बहुत सारा इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं, अफोर्डेबल सेगमेंट में, आ, फ्लैट ले रहे लोग, यहाँ पर रहने के लिए भी आ रहे, रेसिडेंशियल भी आ रहे और कमर्शियल भी लोग यहाँ पर लेके, आ, शॉप वगैरह खोलना चालू कर दिए और काफी सारा अच्छा मतलब मार्केट एरिया भी बन रहा है। अगर हम बैंक लोन के बारे में बात करते हैं तो बैंक लोन करके भी आप फ्लैट ले सकते हो, 2 लाख 3 लाख रुपए डाउन पेमेंट करके और ईएमआई मंथली ईएमआई करके आप फ्लैट ले सकते हो आसानी से, और बहुत सारा 90% लोग तो वैसे ही ले रहे। लेकिन अगर आप कमाना चाहते हो, इनकम करना चाहते हो, इन्वेस्ट करके RETURN लेना चाहते हो, तो बैंक लोन की तरफ जाके आप इतना ज्यादा इनकम नहीं कर सकते हो, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी बहुत ज्यादा चल रहा है, है ना, और जो इनकम है, जो एप्रिसिएशन है वो कम है। Neral में अभी फिलहाल जो एप्रिसिएशन है, जो RETURN है वो इतना ज्यादा नहीं है कि आपका जो, आ, बैंक का जो क्या बोलते हैं उसको, जो ब्याज है, जो इंटरेस्ट है वो ओवरकम कर जाए। तो इसके लिए मैं जो इन्वेस्टमेंट बताऊंगा इसमें बैंक लोन नहीं आएगा। इन्वेस्टमेंट अगर, अगर आप एक घर लेना चाहते हो, RETURN का कोई बात ही नहीं है, RETURN का कोई आपको प्रॉब्लम भी नहीं है, आपको RETURN नहीं चाहिए, सिर्फ आपका घर होना चाहिए, एक छत होनी चाहिए, बिल्डिंग में अच्छा फ्लैट लेना चाहिए, आप बैंक लोन की तरफ आराम से जाइए, चाहे अंडर कंस्ट्रक्शन में लीजिए, चाहे आप रेडी टू मूव में लीजिए, कोई इशू नहीं है, ठीक है। दूसरा है सेल्फ फंडिंग आप कर सकते, ये दोनों सेल्फ फंडिंग कैटेगरीज में आता है। सेल्फ फंडिंग में इसके लिए लिखा हो क्योंकि ये आप पार्टली पेमेंट कर सकते हो। अगर आप पार्टली पेमेंट करके फ्लैट लेते हो तो आपको सीधी बात अंडर कंस्ट्रक्शन में जाना पड़ेगा। अब अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट इनके लिए है जो एक मोटा अमाउंट बिल्डर को देते हैं इनिशियली जब बिल्डिंग का काम चालू हो रहा है। Neral में जैसे कि आपको पता है Low Budget में फ्लैट बनता है, तो यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा जो कारपेट एरिया रहता है ना वो 400 या 400 से थोड़ा ज्यादा या थोड़ा कम ऐसा ही रहता है। 380, 360, 370 ऐसा भी मिलेगा और आपको फोर का 400 प्लस भी मिलेगा। तो मैंने आपको एक लमसम पकड़ लिया कि 400 स्क्वायर फीट का कारपेट एरिया 1 BHK के लिए एक रीजनेबल है, एक अच्छा फ्लैट मिलेगा आपको। तो एक बजट पकड़ के चलते अभी जो Neral का जो रेट चल रहा है ना वो 3000 से लेके, ठीक है, 3500 का रेट चल रहा है। तो बहुत सारा प्रोजेक्ट में 3500 का रेट में मिलेगा, बहुत सारा प्रोजेक्ट में 3000 का रेट में चलेगा। तो इस बीच का मैंने एक लमसम पकड़ लेता हूँ, दोनों का बीच का एक पॉइंट है थर्टी टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, ठीक है। ये एक रेट पकड़ के चलता हूँ अच्छा प्रोजेक्ट का जो रेडी टू मूव है, जिसका अंदर पूरा एमिनिटीज है, जिसका अंदर swimming pool, garden, children play area सब कुछ है, वैसा प्रोजेक्ट में आपको 3000 से 3500 का रेट में मिल जाएगा। बेसिक बेसिक उसका ऊपर स्टाम्प ड्यूटी, डेवलपमेंट चार्जेस ये सब लगने वाला है। तो इसका जो टोटल कॉस्टिंग जाएगा ना, टोटल ऑल इंक्लूसिव बात करेंगे, कुछ हिडन चार्जेस नहीं है, कुछ भी नहीं है, छुपा हुआ नहीं, सब कुछ ऑल इंक्लूसिव रजिस्ट्रेशन के साथ, स्टाम्प ड्यूटी, रजिस्ट्रेशन, ठीक है, जीएसटी, जो भी चार्जेस लगता है, फिर डेवलपमेंट चार्जेस, ये सब मिला के एक अमाउंट जो है वो 22 लाख से लेके 25 लाख में मिलेगा, ठीक है। Neral में कितना, 22 लाख से लेके 25 में मिलेगा। अलग अलग प्रोजेक्ट में अलग अलग रेट रहेगा। तो मैं इसके लिए आपको एक लमसम ओवरऑल आपको आइडिया दिया कि कितना स्क्वायर फीट का फ्लैट कितना में मिलेगा। तो अभी हम बात करते हैं कि आपको कैसा बेनिफिट होने वाला है। तो आपको जो है ना वो 22 लाख या 25 लाख काउंट नहीं करना है, आपको 22 लाख या 25 लाख में फ्लैट नहीं लेना है। आप अंडर कंस्ट्रक्शन में ले रहे हो तो वन टाइम पेमेंट है, आपके पास हथियार है, सबसे बड़ा हथियार है आपके पास 15 से 20 लाख रुपया आपके पास पेमेंट पड़ा हुआ है, रेडी है। तो आपको हमारे पास आना है, ये पेमेंट लेके, चेक लेके आना है, ठीक है। ये जो 22 लाख और 25 लाख और 26 लाख का जो फ्लैट जाता है ना, वो हम 30% कम में देंगे, 30% आपका हाथ में RETURN रहेगा। ये मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूँ, बहुत दावा के साथ रह रहा हूँ। जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट रहता है ना, उसमें इनिशियली बिल्डर को बहुत ज्यादा इन्वेस्टर्स का जरूरत पड़ता है। 15-20 फ्लैट बहुत कम प्राइस में बेचते हैं, कभी कोई बिल्डर लोग लॉस में बेच देते हैं, जिसके पास पेमेंट आता है ना पूरा पेमेंट लेते हैं काम करने के लिए। बिल्डिंग का प्लिंथ होना चाहिए, फिर first floor, second floor, third floor, कुछ फ्लोर तो काम होनी चाहिए, तभी लोन का भी सुविधा तो स्टार्टिंग में है, लेकिन बिल्डर को पेमेंट नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? बैंक भी बिल्डर को पूरा पेमेंट नहीं देती जब तक पूरा बिल्डिंग रेडी नहीं हुआ हो, ठीक है। पार्टली पेमेंट करता है, स्लैब वाइज पेमेंट बैंक का तरफ से भी बिल्डर के अकाउंट में आता है। तो बिल्डर क्या देखता है, मुझे ज्यादा पेमेंट चाहिए तो मैं एक वन टाइम पेमेंट ले लेता हूँ कस्टमर से और उनको बहुत कम प्राइस में देता हूँ। तो मैंने जो बताया आपको 3000 से 3500 का रेट, उससे आपको ना मैं दावा के साथ बोल रहा हूँ 2200 से 2400 का रेट में दे सकता हूँ मैं, ठीक है, 2200 से 2400 का रेट, यानी कि आपका हाथ में अगर इसको कंपेयर करेंगे 3000 के साथ तो 800 रुपया आपका हाथ में है। इसके साथ आप 3500 का आ, साथ कंपेयर करेंगे तो आपको हजार के आसपास आपका हाँ प्रॉफिट है पर स्क्वायर फीट रेट का। तो अगर आप लमसम हम अमाउंट देखेंगे कि जो फ्लैट हमको, जो फ्लैट हम 25 लाख में रेडी होने के बाद 25 लाख बिकने वाला है या बिल्डर 25 लाख में बेच रहे हैं आज के टाइम में, हमको वही फ्लैट कितना में मिल रहा है, 17 लाख में मिल रहा है, ठीक है, या तो 18 लाख में मिल रहा है। अब कैलकुलेशन पूरा जो है ना वो यहाँ पर बहुत लेंदी हो जाएगा। आप जब आओगे मेरे साथ मैं लिख लिख के बताऊंगा आपको कि 2300 का रेट में, 2400 का रेट में आपको कैसा पड़ रहा है, कैसा आपको यहाँ पर देखिए 17 से लेके आप 22 लाख को काउंट करेंगे तो आपका जो प्रॉफिट है यहाँ पर कितना, सात और यहाँ पर बाईस, पांच लाख, पांच लाख का प्रॉफिट है। जब आप ले रहे हो, आप यहाँ पर होल्डिंग पीरियड ही नहीं है, आपने सिर्फ पैसा लगा दिए, आपका जो पेमेंट है वो पेमेंट बिल्डर को दे दिए, कितना कितना दिए आपने, 17 लाख रुपया दिए और आपका प्रॉफिट हुआ 5 लाख रुपया इनिशियली। ये इनिशियली ये आपने विदाउट होल्डिंग पीरियड, एक दिन भी आप होल्डिंग पीरियड नहीं किए। आपके कल चाहो तो आपके पास कोई इन्वेस्टर हो, आपका रिलेटिव हो, कोई कस्टमर आपने देख लिए, अच्छा उनको आके आप बिल्डर का रेट में बेच सकते हो, क्योंकि बिल्डर ये रेट में ऑलरेडी सेल कर रहे हैं, 22 लाख, 23 लाख, 25 लाख में सेल कर रहे हैं। उनका एक्सपेक्टेड है कि रेडी होने के बाद जब पोजीशन हो जाएगा और आने वाले 2-3 साल में मेरा फ्लैट का जो कॉस्ट है 400 स्क्वायर फीट कारपेट एरिया का फ्लैट का कॉस्ट जाएगा 27 लाख, 28 लाख उनका हिसाब से। तो वो फ्लैट आपने लिए कितना में, 17 लाख में लिए है और आपको बेचना है 27 लाख, 28 लाख आपका टारगेट रहना चाहिए, ठीक है। अगर आप उतना में नहीं बेच रहे हो, बिल्डर का भी रेट में बेच रहे हो, कोई कोई बिल्डर बाईबैक ऑफर देता है, हमारे पास ऐसा भी बिल्डर है, बिल्डर खुद बोलेगा आप मुझसे अभी ये रेट में ले लो, पूरा पेमेंट दे दो, दो फ्लैट चार फ्लैट ले लो, मैं आपको बाईबैक ऑफर दूंगा। बिल्डर आपको कम रेट में आपको पहले इनिशियली दिए थे और उसके बाद जब आपका बिल्डिंग रेडी हो जाएगा ना तो आपसे खुद बाई कर लेंगे बिल्डर और जो नॉर्मल जो रेट चल रहा है उस रेट में सेल कर देंगे। यानी कि उनका जो पेमेंट चाहिए था इनिशियली वो मिल गया है इनिशियली और उन्होंने बिल्डिंग बना दी है, रेडी कर दिए और अभी अच्छा रेट में जा रहा है। तो आपका फ्लैट वो बेच के भी दे सकते हैं, हम भी बेच के दे सकते हैं, या तो वो खुद बाई करके दूसरा को बेच सकते हैं और आपका आपका प्रॉफिट मिल गया, बिल्डर का बिल्डर का काम हो गया पैसा से, ठीक है। वैसा एक अच्छा अपॉर्चुनिटी रहता है, हमारे पास बहुत सारा बिल्डर कनेक्टेड है, अच्छा अच्छा ऑफर देते हैं। भाई कभी स्टील का रेट बहुत ज्यादा बढ़ने वाला होता है, उस टाइम पचास साठ लाख एक करोड़ का फंड का जरूरत होता है, तो बिल्डर क्या बोलते हैं कि इतना रेट में बेच दो, निकाल दो, कोई इन्वेस्टर को दे दो। तो वैसा फ्लैट हमारे पास रहता है। तो हम आपको दावा के साथ कह सकते हैं थर्टी परसेंट RETURN आपको हम दे सकते हैं। हमारे साथ अगर आप इन्वेस्ट करते हो थर्टी परसेंट RETURN मिलेगा आपको। अभी हमारे पास जो ड्रीम्स प्रोजेक्ट चल रहा है, ड्रीम्स प्लेनेट का जो प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है, उसमें हमारा जो कॉस्टिंग जाता है, फ्लैट का एरिया बहुत बड़ा है, हमारा कारपेट एरिया भी 500 प्लस प्लस है, ठीक है, यूजेबल कारपेट एरिया। तो वो फ्लैट का कॉस्टिंग जाता है आज के टाइम में साढ़े अट्ठाईस लाख, उनतीस लाख, तीस लाख में भी जा रहा है ईएमआई में अगर आप ले रहे हो। वही फ्लैट हम आपको वन टाइम पेमेंट में ना छह आठ लाख रुपए कम में दे देते हैं। तो पूरा का जरूरत नहीं है, आप जो रजिस्ट्रेशन चार्जेस और आपका जो डेवलपमेंट चार्जेस, ये जो चार्जेस है ये आप मत दो, ये पूरा हंड्रेड परसेंट मत दो आप, ये बाद में दोगे। जो बेसिक अमाउंट होता है ना, जो अपना अठारह उन्नीस लाख तक जाता है, वो आप अभी दे दो तो भी हम आपको फ्लैट दे देंगे, आपका नाम पे अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो रजिस्ट्रेशन अमाउंट दो, डेवलपमेंट चार्जेस आप पोजीशन के टाइम भी दो। तो ऐसा भी हमारे पास और वो प्रोजेक्ट भी बारह माले का है, हाई राइज टावर है, तो उसमें भी आप अच्छा खासा कमा सकते हो। अच्छा, इसका टारगेट ये है फ्लैट का, जो फ्लैट आज के टाइम में हम अट्ठाईस उनतीस लाख में बेच रहे हैं, ठीक है, वो फ्लैट आपको हम कितना पे दे रहे हैं, बाईस लाख में, ओके। और फिर ये फ्लैट जाएगा किधर, आप देखो ना, जो फ्लैट आज के टाइम में ये रेट है, अंडर कंस्ट्रक्शन में ये रेट है, तो आने वाले दो तीन साल तो प्रोजेक्ट का है ही है, तो आपको पैंतीस लाख रुपया हमारा एक्सपेक्टेड है, पैंतीस लाख जाएगा Neral में वन बी एच के का रेट आने वाले दो तीन साल में। तो प्रोजेक्ट दो तीन साल में तो रेडी हो रहा है, तो दो तीन साल में आपको पैंतीस लाख आप बेच सकते हो, यानी कि हम खुद बेचेंगे पैंतीस लाख। तो आप देखिए कैलकुलेशन करके, आपको अगर अठारह बीस लाख में, मतलब यानी कि रजिस्ट्रेशन के साथ बाईस लाख में जो फ्लैट जा रहा है, आपका बेसिक कॉस्ट देना है हमको अठारह लाख रुपया, और फ्लैट का कॉस्ट अगर तीन साल होल्ड करते हो तो मार्केट प्राइस वैसे भी पैंतीस लाख जाने वाला है, तो आपको अठारह से लेके पैंतीस तक काउंट करो आप क्या मिलने वाला है, ठीक है। तो ये यहाँ पर देखेंगे तो आपको फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट का भी RETURN मिलने वाला है। तो ये सारे चीज आपको जानने के लिए आप आइए ऑफिस में, बात करेंगे, बैठेंगे, और ये सब एश्योर ग्रांटेड हम आपको RETURN दे सकते हैं। अगर आपका अमाउंट अच्छा खासा हो, दो तीन फ्लैट बाई करते हो या एक फ्लैट भी बाई करते हो, लेकिन कंडीशन ये है कि पेमेंट वन टाइम होनी चाहिए, वन शॉट पेमेंट रखेंगे ना आपके पास तो अच्छा खासा बेनिफिट हम आपको दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये फंडा जो है वो समझ आया होगा। तो मार्केट में बहुत सारा ऐसा नहीं है सब पच्चीस लाख और अट्ठाईस लाख का फ्लैट बिक रहा है, आपको सत्रह लाख में मिलेगा। जैसा प्रोजेक्ट है, जैसा प्रॉपर्टी है, जैसा लोकेशन है, जैसा क्वालिटी है, जैसा एमिनिटीज है, वैसा रेट जो है वो जाता है। मतलब जैसा आपका बजट रहेगा वैसा आपको चीज मिलेगा। हाई बजट में लेंगे तो अच्छा तगड़ा चीज मिलेगा, Low Budget में लेंगे, मार्केट में दो सौ रुपये का भी टी शर्ट है और मार्केट में दो हजार रुपये का भी टी शर्ट है। कोई दो सौ का लेते हैं, कोई दो हजार का लेते हैं। यहाँ पर भी Neral मार्केट भी ऐसा है, प्रॉपर्टी यहाँ पर आपको पच्चीस सौ स्क्वायर फीट वाला भी प्रॉपर्टी मिलेगा, पैंतीस सौ स्क्वायर फीट वाला भी प्रॉपर्टी मिलेगा। कोई लोग पैंतीस सौ वाले में जा रहे हैं, कोई पच्चीस सौ वाले में जा रहे हैं, लेकिन मार्केट का जो बैलेंस रेट है वो तीन हजार से पैंतीस सौ है, बत्तीस सौ का भी रेट है, किधर चौंतीस सौ, किधर पैंतीस सौ, किधर तीन हजार, किधर अट्ठाईस सौ, वैसा भी रेट है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। स्क्रीन पे दिया हुआ कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल कीजिए, बात कीजिए और बुकिंग करने के लिए जरूर आइए। Thank you.